नमस्कार दोस्तो औल इंडिया गोल्ड प्राइस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है सोने चांदी के ताजा रेट और तेजी मंदी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे सोना खरीदने वालों के लिए आए बेहत बड़ी खुशखबरी सोने में भा 65,587 रुप्ये के भाव पर सर्वोच स्तर छू लिया चांदी के वायदा भाव तेजी के साथ खुलने के बाद सुस्त पड़ गए थे लेकिन शाम को इसके भाव में भी तेजी देखी जाने लगी हाजिर बाजार में भी आज सोने चांदी की कीमतों में तेजी दर्ज की गई डिली के सर्राफा बाजार में सोने के हाजिर भाव 500 रुप्ये चड़कर 65,650 रुप्ये के नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गए चांदी के हाजिर भाव 400 रुप्ये की तेजी के साथ 74,900 रुप्ये किलो के भाव पर पहुँच गए अंतराश्ट्रिय बजार में सोने के वायदा भाव में तेजी जबकि चांदी के भाव में सुस्ती देखने को मिली सोने के वायदा भाव नए शिखर पर सोने के वाइदा भाव आज तेजी के साथ खुले. Multi Commodity Exchange, MCX पर सोने का Benchmark April Contract 27 रुपय की तेजी के साथ 65,205 रुपय के भाव पर खुला. खबर लिखे जाने के समय ये Contract 266 रुपय की तेजी के साथ 65,466 रुपय के भाव पर कारोबार कर रहा था. इस समय इसने 65,587 रुपय के भाव पर दिन का उच्चस्तर और 65,205 रुपय के भाव पर दिन का निचलस्तर चुलिया. सोने के वायदा भाव ने आज 65,587 रुपय प्रती 10 ग्राम के भाव पर सरवोचस्तर चुलिया. चांदी के वाइदा भाव में भी तेजी चांदी के वाइदा भाव की शुरुआत भी आज तेज रही MCX पर चांदी का बेंच्मार्क माई कॉंट्रेक्ट आज 306 रुप्य की तेजी के साथ 74,444 रुप्य के भाव पर खुला खबर लिखे जाने के समय ये कॉंट्रेक्ट 235 रुप्य की तेजी के साथ 74,373 रुप्य के भाव पर कारोबार कर रहा था इस समय इसने 74,444 रुप्य के भाव पर दिन का उच्च और 73,815 रुप्य प्रती किलो के भाव पर दिन का निचला स्तर चुलिया पिछले साल दिसंबर महीने में चान्दी के वायदा भाव 78,549 रुप्य किलो के भाव पर पहुँच गए थे अंतराश्ट्रिय बजार में सोना तेज चान्दी सुस्त अंतराश्ट्रिय बजार में सोने चांदी के वायदा भाव की शुरुआत सुस्ती के साथ हुई लेकिन बाद में इसके भाव सुधरकर उच्चस्तर पर पहुँच गए कॉमेक्स पर सोना 2156.70 डॉलर प्रती औंसके भाव पर खुला पिछला क्लोजिंग प्राइस 2158.20 डॉलर था हाला की खबर लिखे जाने के समय ये 9.60 डॉलर की गिरावट के साथ 2167.80 डॉलर प्रती औंसके भाव पर कारोबार कर रहा था इसने आज 2172.20 डॉलर के भाव पर उच्चस्तर चुलिया कॉमेक्स पर चान्दी के वायदा भाव 24.40 डॉलर के भाव पर खुले पिछला क्लोजिंग प्राइस 24.49 डॉलर था कबर लिखे जाने के समय ये 0.1 डॉलर की गिरावट के साथ 24.48 डॉलर प्रती औंसके भाव पर कारोबार कर रहा था HDFC Securities में Senior Commodity Analyst सौमिल गांधी ने कहा लगातार तीसरे दिन सोने की कीमतों में तेजी देखने को मिली जिसके बाद दाम लाइफ टाइम हाई पर जा पहुचा है उन्होंने बताया कि दिल्ली में सोना 500 रुप्य प्रती 10 ग्राम के उच्छाल के साथ 65,650 रुप्य पर जा पहुचा है उन्होंने बताया कि अंतराश्ट्रिय और Overseas Markets से मिल रहे संकेतों के चलते सोने की कीमतों में ये चेजी देखने को मिल रही है अंतराश्ट्रिय बाजार में कॉमेक्स पर सोना 30 डॉलर प्रती ओंस के उच्छाल के साथ 2,152 डॉलर प्रती ओंस पर कारोबार कर रहा है वैसे इंटेंशनल मार्केट में गोल्ड 2,101.50 डॉलर प्रती ओंस के लेवल को भी चूचुचुका है चांदी के दामों में भी उच्छाल आया है और 400 रॉपिय के उच्छाल के साथ 74,900 रॉपिय प्रती किलो पर जा पहुचा है दरसल फेडरल रिजर्व बैंक की जीरोम पॉविल ने फिर से संकेत दिये की अमेरिकी सेंट्रल बैंक इस साल ब्याज दरों में कटोती कर सकता है उन्होंने कहा की अमेरिकी fade reserve का मकसद जयाजा से ज़्यादा रोजगार पैदा करना और अमेरिकी लोगों के लिए कीमतों में स्थिर्ता लाना है जिससे महंगाई से लोगों को रहत मिल सके उन्होंने कहा कि Policy Rate अपनी पीक पर है और इस साल में व्याज दर्मे कटोटी के आसार है हाला कि उन्होंने कहा कि आसा करने के लिए Federal Open Market Committee को भरोसा होना जरूरी है International Market में सोने में उच्छाल नजर आ रहा है तो उसका असर भारत में भी घरेलू मार्केट पर पढ़ रहा है Demand और खपद बढ़ने के चलते घरेलू बाजारों में भी सोने की कीमतों में तेजी देखी जा रही है सोने के दामों में तेजी यही थमने वाली नहीं है जानकारों का मानना है कि 2024 में सोना 70,000 रुपये प्रती 10 ग्राम को लेवल को चुछ हो सकता है भारतिय सर्राफा बजार में आज 7 मार्च 2024 को सोना और चांदी महंगा हुआ है महंगा होने के बाद सोने की कीमत 65,000 रुपये प्रती 10 ग्राम के पार है वहीं, चांदी का भाव 72,000 रुप्य प्रती किलो से अधिक है राश्ट्री अस्तर पर 999 शुधता वाले 24 कैरेट के 10 ग्राम सोने की कीमत 65,049 है जबकि 999 शुधता वाली चांदी सिल्वक की कीमत 72,121 रुप्य है इंडिया बुलियन एंजवेलर्स असोसियेशन के मताबिक, बुधवार की शाम को 24 कैरेट का शुधसोना 64,493 रुप्य प्रती 10 ग्राम था जो आज सुभः 65,049 रुप्य पर आ गया है इसी तरह शुधता के आधार पर सोना और चांदी दोनों महेंगे हुए है आज क्या है सोने चांदी की कीमत? आधिकारिक वेबसाइट इपजारेट्स.com के मताबिक, आज सुभः 995 प्योरिटी वाले 10 ग्राम सोने के दाम बढ़कर 64,789 रुप्य पहुँच गए है वही, 916 बाइस केरिट प्योरिटी वाला 10 ग्राम सोना आज 69,584 रुप्य का हो गया है इसके अलावा, 750 प्योरिटी वाले 18 केरिट सोने के दाम 48,786 पर आ गए है वही, 585 प्योरिटी वाला गोर्ड 14 केरिट आज महेंगा होकर 38,000 रुप्य में आ गया है इसके अलावा, 999 प्योरिटी वाली एक किलो चांदी आज 72,121 रुप्य की हो गई है वैश्विक स्तर पर भी जब भी युद्धा की स्थिती होती है तो निवेशक गोल्ड में निवेश करना पसंद करते है दरसल, गोल्ड काफी से क्यो आप्शन होता है इस हफ़ते सोने की कीमतों में शांदार तेजी देखने को मिली है पिछले कुछ दिनों से सोने की कीमतों में तेजी देखने को मिली है बीते दिन बुधवार को गोल्ड रेकॉर्ड स्थर पर पहुँच गया अमेरिका में फेड चेर्मेन जेरोम पॉवेल ने संकेत दिये हैं कि इस साल के अंत में फेड दर में कटोती हो सकती है इस संकेत के बाद जहां एक तरफ डॉलर में गिरावट देखने को मिली है तो दूसरी तरफ सोने को अतिरिक्ट प्रोथसाहन मिला सोने में तेजी की संभावना है क्योंकि तेजी की भावना हावी बनी हुई है हाला कि बुलियन को पॉवेल की समगर टिप्पनियों को समझने और शुक्रवार की रोजगार रिपोर्ट देखने में थोड़ा समय लग सकता है बता दे कि जब उच्च अमेरिकी ब्याजदरे बॉंड जैसी प्रतिस्पर्धी परिसंपत्तियों पर रिटन बढ़ाती है और डॉलर को बढ़ावा देती है तो सोने को नुकसाल होता है जिससे विदेशी खरीदारों के लिए सराफा मेहंगा हो जाता है